नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरी दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहधी महत्वपून जानकारी लेकर के मुनक्का या किश्मिष के फायदेयों नुक्सानों को आज हम जानेंगे अपने इस वियों के माध्यम से मुनक्का अर्थात किश्मिष को पुराने जमाने से स्वास्थ के लिए लवदायक माना जाता है किश्मिष को भूमध्य सागरिय शेत्रों में ज्यादातर उगाया जाता है इसको हम ऐसे भी खा सकते हैं या पका के भी खा सकते हैं इसका इस्तेमाल खाना बनाने में भी किया इसको प्राप्त करने के लिए अंगूर के भीतर के रस को या पानी को अलग तरह की प्रक्रिया को अपना कर निकालने के बाद सुखा दिया जाता है और यहीं अंगूर सुखने के बाद किश्मिश या मुनक्का में परिवर्तित हो जाता है और बाद में यहीं सुखा हुआ फ से पानी में भिभिन्गो कर रख सकते हैं आप, जो सुनहरे रंग के अंगूर होते हैं, उनको सल्फार डाईयोक्साइड के साथ मिला कर सुखाया जाता है, इसलिए उनका रंग सुनहरा होता है, जो काले रंग के किश्मिष होते हैं, वो थोड़े तीखे और खटे स्वादव जाते हैं इन्हीं किश्मिशों के लिए कुछ स्थानों पर लोगों द्वारा मुनक्का शब्द का उपयोग किया जाता है अंगूर विभिन्य तरह की प्रजातियों और रंगों में पाया जाते हैं इसलिए मुनक्का का भी रंग कई प्रकार का होता है साथ ही इसका उपयोग भी इसके रंग पर निर्भर करता है मुनक्का हरे रंग काले रंग नीले भूरे बैंगनी और पीले रंगों में भी पाया जाता है मुनक्का में बीज भी होते हैं जो मुनक्का बीज रहित होता है उसको अमरीका में थोंपसोन सिडलेस कहा जाता है ग्रीक में क्रंट्स और फ अर्थात रिनी से हुई है और प्राचिन समय में किश्मिश शब्द की उपज लेटिन शब्द के रेसमस शब्द से हुई है जिसका अर्थ अंगूर या जामून का गुच्छा होता है समानिय तोर पर मुनक्का को राइसीन नाम से जाना जाता है अंग्रेजी में इसे प्राइवितिस विनिफेरा है यह एक मीठा सुखा मेवा होता है प्राचिन काल की दिवार पर चित्रकारी इस बात को दर्शाती है कि उस समय भूमध्य सागरिय शेत्रों में इसके पोधे को सजावट के रूप में उप्योग में लाया जाता था इतिहासकारों का ऐसा मानन है कि फोनिसियन और अर्मेनियन ने इसकी खेती की शुरुवात की थी फिर उन्होंने रोमन और ग्रीस के साथ किश्मिश का व्यापार शुरू किया जहां इसे बहुत पसंद किया गया और इसकी मांग बढ़ने से इसकी कीमतों में भी इजाफा अर्थात बढ़ोतरी हुई 18. शताबदी में स्पेन की रानी ने धर्म का ग्यान देने के लिए मिशनरियों को मैक्सिको में भेजा वे वहां ग्यान देने के साथ ही अंगूर का इस्तेमाल शाकाहरी मदिरा के रूप में करते थे इस तरह अर्मेनियाई किश्मिश की खोज के पहले संस्थापक बन गए वर्तमान में कैलिफोर्निया में करीव करीव 1,85,000 एकड में किश्मिश की खेती की जाती है मुनक्का या किश्मिश में पाये जाने वाले हम पोशक ततों के बारे में जानते हैं 100 गराम उनक का या किश्मिश में मिलने वाले प्रोटीन मिनरल्स और सारे पोशक तत्वों को हम अलग-अलग चाड के माध्यम से आप सभी को बता रहे हैं इसमें उर्जा ये ध्यान रख लें कि हम 100 गराम में बता रहे हैं मुनक्का में बहुत सारे मिनरल्स भी पाये जाते हैं जिनमें अलग-अलग पोशक तत्वों की मात्रा होती है जिसके बारे में भी हम आप सभी को बता रहे हैं मैगनीशियम ये ध्यान रख लें कि 100 गराम की मात्रा में हम आपको बता रहे हैं मैगनीशियम 32 मिली गराम मुनक्का में विटामिन्स की भी बड़ी मात्रा पाई जाती है इसमें मिलने वाले हर विटामिन की अपनी एक मात्रा होती है जिसको के हम आप सभी को बता रहे हैं मुनक्का या किश्मिष के स्वास्त के लिए अब हम फायदों को जानते हैं मुनक्का या किश्मिष को खाने से बहुत फायदा मिलता है खास करके वजन को घटाने में यह बहुत ज़्यादा लाफदायक है इसके अलावा इसके कुछ फायदे हम आपको बता रहे हैं 2011 में फूड और पोशन डाटा बेस के शोध में बताया गया है कि मुनक्का को खाने से मोटापा के बढ़ने की संभावना कम हो जाती है और साथ हैं यह मोटापा कमर के पास से घटाता है इसके सेवन से उर्जा के साथ वसा भी मिलती है लेकिन यह वसा को शरीर में जमा नहीं होने देता है मुनक्का खून में मौजूद शरकरा के स्तर को नियंतरित रखने में सहायक है इस वजह से डाइबिटीज डाइब 2 होने का खतरा कम हो जाता है वैज्यानिकों ने भी अपने स्तर से जाच कर इसके स्वास्थे में लावकारी होने की पुष्टी कर दी है मुनक्का में अन्थोक्यानिस नामक पिग्मेंट होते हैं जो कि एंटी-अलर्जिक एंटी-कैंसर से बचाओ में सहायता करता है यह केवल बाहरी रूप से ही नहीं बलकि भीतरी रूप से भी सहायक होता है मुनक्का में फाइबर की मात्रा भरपूर रहती है जो कि शरीर में मौजूद वसा को जलाने में कारगर होती है इसके साथ ही यह कब्ज से राहत दिलाकर पाचन के शमता में सुधार लाती है यह शरीर में मौजूद हार्मोन लेप्टिन की मातरा को बढ़ाने में सहायक होता है इस तरह से इसको खाने से पीट भरा हुआ महसूस होता है जिससे भूख कम लगती है और हम भोजन के सेवन की अधिकता से बच जाते हैं फाइवर शरीर में मौजूद सारे विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में सहायक होता है तथा पीट में अच्छे जिवानों की संख्या को बढ़ाने में जिसको मिक्रू वियोता का नाम दिया गया है सहायता करता है फाइवर यूप्त मु यक्ति उर्जानवित महसूस करता है मुनक्का हड़ी के विकास और पोशन के लिए भी जरूरी है मुठापा बढ़ने के साथ ही शरीर के जोडों में दर्द शुरू हो जाता है जिसे आश्टियोपोरेसिस के नाम से जाना जाता है मुनक्का मुठापे को कम कर इस रोग को रोपने में मदद करता है मुनक्का में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हड़्डियों और दातों को मजबूत करने में सहायक है इसके साथ ही इसमें ओले नूलीक एसिड होता है जो दांट की बीमारिizar जैसे कि मसूमों में जलन सूजन, कैविटीज, दांत के खराब होने इत्यादी से बचाता है यह हड़ी को मजबूत रखने के साथ ही उसे स्वस्त भी रखता है मुनक्का में प्राकृतिक रूप से शरकरा और गुलुकोज के साथ ही फ्रुक्टूज की मातरा पाई जाती है इसके साथ ही इसमें विट कैरोटीन न्यूट्रियंट्स होते हैं जिसमें एंटि ऑक्सिडेन के गुन समाहित होते हैं इसके साथ ही मुनक्का में विटामिन ए, बिटा कैरोटीन और एक कैरोटीनाइड की भरपूर मातरा होती है जो कि हमारी आँखों के लिए बहुत ही लापकारी है इसको खाने से आ कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से भी बचने की संभावना बढ़ जाती है मुनक्का में बड़े स्तर पर कैंटेस पाया जाता है जो खून में पुलिफेनेलिक एंटि ऑक्सिडेंट के स्तर में बिध्धि करता है और यह कैंसर जैसी बीमारी की गती को धीमा करने की शम्ता इसमें विटामिन B कॉंप्लेक्स होता है जो कि खून के नमीनी करण में सहायक है साथ हिं कोपर की भरपूर मात्रा होने से यह लाल रक्त कोशिकाओं के निर्मार में भी सहायक होता है मुनक्का में मौझूद फेनोलिक फ्यतो निउट्रियंट्स अपने जिवानों को नश्ट करने वाले गुणों के लिए जाने जाते हैं और इस तरह बुखार होने पर मुनक्का का सिवन अगर किया जाये तो यह बुखार के वाइरल और बैक्टरिया से लड़कर हमें बुखा कि व्रिद्धी को रोकने की शक्ति होती है जिस वजह से इसको खाने से दाटों की समस्या से निजात पाया जा सकता है इसमें मौझूद बुरान मुह में उत्पन हो रहे रोगारों को कम कर दाटों को मजबूत और स्वस्थ बनाता है मुनक्क का पूरी तरह से एक वर्धक फल है इसका कोई भी कुछ भी गलत प्रभाव शरीर पर नहीं पड़ता है लेकिन किसी भी चीज को खाने की मात्रा हमेशा सिमित होने चाहिए इसका भी ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए चुकि यह मिठा होता है इसलिए जो भी व्यक्ति सुगर की बिमारी से पिड रहे हैं मुनक्का के साथ ही इसका बीज भी बहुत ही कारगर होता है मुनक्का के बीज दिल को स्वस्थ रखने के साथ ही त्वचा दांत मुह की बदवू सूजन हड़ी में ताकत मधुमेह इत्यादी के लिए अच्छे होते हैं बीज के लाव को देखते हुए इसकी खेती भी बहुतायत मात्रा में की जाती है बीज के सेवन से प्रोष्टेड फेफणों में कैंसर एंटी एलर्जी इत्यादी को रोका जा सकता है क्योंकि बीज में OPC की मात्रा होती है अर्थात प्रोंथ्योच्यानी दीन कॉम्प्लेक्स ये एक तरह का एंटी ऑक्सिडेंट योगि है जो शरीर को लाग पहुंचाता है मुनक्का या किश्मिश के त्वचा के लिए कुछे कलाव होते हैं जो हम आपको बता रहे हैं हर कोई अपनी त्वचा को हमेशा सुंदर और चमकते हुए देखने की चाहत रखता है तो इसके लिए आप रोज अगर मुनक्का का सेवन क करते हैं खास करके काले मुनक्का के सेवन से चेहरा हमेशा जवा और कांती में बना रहेगा मुनक्का के सेवन से शरीर में मौजूद अपशिश्ट पदार्त बाहर आते हैं जिस वज़ह से रक्ट का शुद्धी करण हो जाता है जिसका परिणाम यह होता है कि हमारे चेहरे पे कील मुहासे और रुखापन नहीं आता है जिस वजह से चेहरा दागरहित दिखता है इसमें एंटियोक्सिडेंट की मात्रा होने से यह डियेने के विघटन को रोकता है जिस वजह से प्रतिरक्षा प्रणाली तेज हो जाती है मुहासे और रुखापन नहीं आता जिस वज़़ह से चेहरा दागरहित दिखता है इसमें एंटियोक्सिडेंट की मात्रा होने से यह डियेने के विघटन को रोकता है जिस वजह से प्रतिरक्षा प्रणाली तेज हो इसके साथ ही यह चेहरे पर हमेशा उम्र के साथ होने वाली लकीरों के प्रभाव को कम कर देता है। इसके साथ पूरे सीर में रामबा या किश्मिश बहुत ही लवदायक है। रक्त परिसंचरण को बनाए रखता है जिस वजह से बाल जहरते नहीं हैं और बालों के रोम छिद्र साफ भी रहते हैं जिससे बाल के लंबे होने की संभावना बढ़ जाती है। मुनक्का में लोह तत्व और विटामिन सी होता है जो कि तीजी के साथ खनीज तत्वों का अवशोशन कर लेता है और बालों को उचित पोशन परदान करता है। इस वजह से यह हमारे बालों को असमय सफेद होने से बचा लेता है। मुनक्का या खिश्मिश का जूस या पत्ते का फायदा जानते हैं अब हम। मुनक्का का जूस या पेश्ट तरह तरह के सोंस पास्ता और बार बेक्यू इत्यादी में इस्तेमाल होता है। मुनक्का का जूस या रस एकत्वरित पुनर रोधक है। इसके सेवन से एनीमिया की समस्या से मुप्ति मिलती है। इससे अस्थमा में भी राहत मिलती है। आई अब हम सभी जानते हैं मुनक्का या फिर किश्मिश को कैसे खाएं। मुनक का ऐसा फल है जिसको बहुत दिनों तक रखा जा सकता है यह बाजार में किसी भी किराने की दुकान या सुपर मार्केट में आसानी से मिल जाता है इसको सुखे रूप में दूध या पानी में भींगो कर साथिं जो भोज्य पदार्थ घर पर बनाये जाते हैं जैसे कि पुलाव, इत्यादी, उनमें भी इसका सेवन किया जा सकता है डाल करके, क्योंकि यह अपने मीठे गुन की वज़ा से खाने के स्वाद में भी बरहोतरी कर देता है, मुनक्का या खिश्मिश क्या, कुछ एक घरेलू इलाज में भी उपयोग होता है, आइए उसको जानते हैं यह आयरुवेद की दवा के तरज पर भी कारे करता है, जैसे कि आमतोर पर कुछ बच्चे थोड़े बड़े होने के बाद भी बिश्तर को गिला कर देते हैं, अगर इस तरह की समस्या बच्चे में है तो दो मुनक्का लेकर उसके बीज को निकाल कर, उसमें एक या दो काली मिर्च के बीज डाल कर रात में सोने से पहले बच्चे को इसका सेवन कराएं, ऐसा करने से बच्चे की बिश्तर को गिला करने की समस्या धीरे-धीरे कम हो जाएगी, यदि कोई व्यक्ति सुखी खासी से पिडित है, तो उसे घरेलू उपाय के रूप में मुनक्का, पीपल काली, काली मिर्च और खजूर सभी समग्रियों को अच्छे से पीश कर फिर सेवन करना चाहिए, अगर इसको हर रोज पिडित व्यक्ति को तीन से चार बार सेवन कराया जाये तो उस व्यक्ति को सुखी खासी में रहत मिलेगी, साथी यह बिमारी धीरे-धीरे पूरी तरह स ठीक भी हो सकती है, मुनक्का के इस्तेमाल से पुराने वुखार से भी रहत पाई जा सकती है, इसके लिए मुनक का शहःद, पीपली, खजूर, और घी, सभी को एक साथ पीस कर, इसको हर रोज पांच ग्राम तक की मात्रा में सेवन करने से बुखार में लाह मिलता है, मुन और रात में सोने से पहले इसे पी लें तो यह पुराने से भी पुराने कब्ज को खत्म कर देगा और कब्ज से होने वाली बिमारी बावासीर से भी रहत दिलाने में मदद करेगा इसके अलावा इसे घी में भूनकर और साथ ही एक चुटकी नमक के साथ खाएं तो भी यह कब सौफ को एक ग्लास पानी में भिंगा कर सुबह छान कर देने से एसी डिटी में रहत मिलेगी इसका सेवन सुबह खाली पेट किया जाना चाहिए अगर किसी को सीने की तकलिफ या उल्टी की समस्या हो तो उसे 10 ग्राम धान के बीज और 10 ग्राम मुनक्का को 2 घंटे तक पानी म बार बार दें इससे उस व्यक्ति को रहत मिलेगी मुनक्का जमे हुए कफ को बाहर निकालने के साथ ही नकसीर जैसी बीमारी में भी रहत देता है इसके लिए मुनक्का या अंगूर के रस को भी अगर नाक में 3-4 बूंद के मातरा में डाल दिया जाए तो नाक से खून नि सार 72 परसेंट शुगर होता है इसके साथ ही इसमें ज्यादा तर मातरा में फ्रुक्टोज और ग्लुकोज भी होता है मुनक्का में खूबानी जैसे पोशक तत्व पाये जाते हैं इसमें इंटियोक्सिदेंट की मातरा भरपूर रहती है चुकि ताजे अंगूरों के अपि प्रियोलोजी के 61 वारशिक वैज्यानिक सत्र 2014 में प्रस्तूत आंकड़े बताते हैं कि जिन व्यक्तियों को हाई ब्लड प्रेशर की बिमारी है अगर वो हर रोज तीन वार मुनक्का का सेवन करें तो उनके ब्लड प्रेशर में कमी आएगी ये दूसरे स्नेक्स के तुलना में ज्यादा फायदेमंद साबित होती है तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि एक मुनक्का हमारे लिए किस प्रकार से लाप्रद हो सकता है हमारी कितनी बिमारियों का शमन कर सकता है नाश कर सकता है अगर हम इसका सदूपयोग सही ढंग से करते हैं तो बस ध्यान रखना च चाहिए बाकी हमने जैसे बताया इस प्रकार से अगर आप मुनक्का यानी की किश्मिश का सेवन करते हैं तो आप बहुत सारी बिमारियों से यूँ ही बच जाएंगे तो दोस्तों ये थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी से जुड कारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों